हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो हम लोग के जो हिस्ट्री की जो क्लास हो रही थी इसमें हम लोग ancient history में काफ़ी ज़्यादा कवर जो है कवर जो है हम लोग उसको कवर कवर कर चुके हैं। तो अभी हम लोग ancient history में आज हम लोग स्टार्ट करेंगे महाजनपद काल, ठीक है। अब हम लोग जो प्राचीन इतिहास है ना, इसमें हम लोग इसके आखिरी के कगार पर हम लोग पहुंचने ही वाले हैं। जैसे देखिए महाजनपद हम शुरू कर लेंगे, तो महाजनपद शुरू करने के बाद हम लोग महाजनपद के आएंगे, फिर उसके बाद हम लोग वो बौद्ध धर्म पढ़ेंगे, फिर उसी में जैन धर्म पढ़ेंगे हम लोग, फिर इसमें मगध साम्राज्य पढ़ना है, फिर मगध के बाद फिर आपको पता है कि इसमें मौर्यों का पढ़ना है, फिर मौर्य वंश के बाद फिर हम लोग पढ़ेंगे मौर्योत्तर का, फिर गुप्त काल, फिर गुप्तोत्तर काल, ठीक है। इस तरह करते करते हम लोग जो है जब सात सौ ईस्वी तक आ जाएंगे तो हम लोग का प्राचीन इतिहास जो है ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद हम लोग मिडवल में आएंगे। मिडवल में बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना है, वही सल्तनत काल जो हम लोग का जो मुख्य टॉपिक है वहाँ से, बाकी कुछ छोड़ेंगे नहीं आपको, ऐसा नहीं है कि छोड़ेंगे, सारी चीज़ मैं आपको शॉर्टकट में बता रहा हूँ, पढ़ाऊँगा सब कुछ, ठीक है। तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो आज हम लोग महाजनपद का महाजनपद काल जो है शुरू करेंगे, ठीक है। तो ये जो है ro aro की जो है batch है, ये इसमें U P P C, U P P C S के जो prelims है और मेंस है दोनों जो है कवर कराया जाएगा इसमें। तो अगर आप इसमें कोई, अ, कोई नए बच्चों को आप क्या करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। जितना से जितना हो सके आपको जो है आप इस वीडियो को शेयर करिए, क्योंकि इसमें आपको फुल कंटेंट आपको मिलेगा। अगर आप कहीं से कोचिंग ले रहे हो, अपने कोचिंग कहीं से कर रखी है, तो भी इस आप क्लास को जो है अटेंड करिएगा। इसमें क्या है कि आपको हर सारे फैक्चुअल के साथ साथ जो है जो कंसेप्चुअल जो क्वेश्चन भी होते हैं ना, वो सभी आपको यहाँ से कवर हो जाएंगे। तो आपको बिल्कुल पेशेंस रखना है। अगर आप यूपी में किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या आप यूपी के लड़के हैं और आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इसको पढ़िए, कवर करिए, ठीक है। जो हाल ही में जो पी पी ई टी आने वाला है, यहाँ से अगर आप पढ़ लेंगे तो आपको पी ई टी में कहीं दिक्कत नहीं होने वाला। फिर आपको मैं बता दूँगा एक वैकेंसी आई है जूनियर असिस्टेंट यूपी में, क्लर्क नाम से कुछ दिया हुआ है, तो आप उसको फिलअप करिए, उसमें भी आपको जो है काम करेगा। इसमें ओवरऑल तो सारा GS पढ़ाया जा रहा है, लेकिन मेनली क्या है uppcs के लिए और uppcs के जो, जो समकक्ष जो सारे एग्जाम होते हैं ना, वो सारे का सिलेबस एक ही तरह होता है, स्टेट पीसीएस का जो भी है। तो इसमें ro aro की वैकेंसी है, प्री प्लस, प्री प्लस मेंस की तैयारी करा रहे हैं। मेरा नाम मनीष कुमार है, मेरी पूरी टीम वाराणसी में रहती है और यहीं से हम लोग जो है सारा कंटेंट आपको देने की कोशिश कर रहे हैं। आप अगर इसमें नए हो तो आप इसको सब्सक्राइब करिएगा और जितना सा हो सके आप शेयर करिएगा, ताकि गांव के बच्चों को शेयर करने से क्या होता है ना कि वीडियो ज़्यादा रिकमेंड हो, रिकमेंड होगा। एक तो हम लोग को भी आर्थिक लाभ होगा, दूसरा आप लोग जैसे कुछ और बच्चे हैं जो गांव के, जो ग्रामीण क्षेत्र में, उनको भी यहाँ से लाभ पहुँचेगा। तो हम लोग आए, आएंगे आज महाजनपद काल पे। तो महाजनपद काल में जैसे कि मैंने आपको जब मैं हिस्ट्री आपको जहाँ शुरू से लेकर आज़ादी तक पढ़ाऊँगा तो यही स्ट्रेटजी रहेगी हमारी, ठीक है ना।
स्ट्रेटजी का मतलब कि इसमें हम लोग परिचय देखेंगे, इसकी जो भूमिका होती है मेंस में काम करता है, फिर इसमें स्रोत देखेंगे, फिर द्वितीयक नगरीय क्रांति देखेंगे, फिर महाजनपद काल देखेंगे, यानी जो एक सिस्टमेटिक ढंग से इसी को मतलब स्ट्रक्चर तरीके से आप इसको देखेंगे ना तो आपके माइंड में इमेज बना रहेगा, आप इसको याद रख सकते हैं लंबे समय तक। अब यूँ मैं आपको सब लाइन वाइज लिखवाता रहूँ ना तो फिर आप समझ नहीं पाएंगे, फिर आपको क्या होगा कि फिर ये भूलता जाएगा। तो इन सारे का चीज़ हमें मैं बता दूँ कि टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, इसमें लिंक दिया हुआ है, ठीक है। किसी को प्रॉब्लम होती है तो कमेंट करिएगा, हम इसको पर्सनल लिंक शेयर कर देंगे कमेंट में, आप उसे देख लीजिएगा और वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो क्या है ना, इसमें सारे जितने सारे क्लास में हैं उसमें सारे आपको pdf जो है एक ही में मिल जाएंगे। जैसे मैं महाजनपद पढ़ा रहा हूँ, ऐसे पढ़ाने में तो मैं कई क्लास में डिवाइड कर दूंगा, लेकिन अगर आपको ये जो है टेलीग्राम पर आपको जो मिलेगा pdf में, तो उसमें क्या है कि उसमें सब सिस्टमेटिक ढंग से एक ही में बनाया हुआ है, इसमें आपको अलग अलग नहीं मिलेगा। तो पूरा कंप्लीट आपको pdf वहाँ से मिल जाएगा। तो आप उस टेलीग्राम को भी ज्वाइन करिए और आप आनंद लीजिए। तो आज हम लोग देखेंगे महाजनपद काल। तो यही सिस्टमेटिक ढंग है, हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता के पहले से ही चलते आ रहे हैं इसी सिस्टमेटिक से। तो हम लोग इसके देखेंगे क्या है, महाजनपद। तो मैं आपको बैकग्राउंड बता दूं, जैसे कि परिचय में क्या है, इसकी भूमिका क्या है, आखिर महाजनपद काल की शुरुआत कैसे हुई। हम लोगों ने पढ़ जो है पढ़ा है पूरा पाषाण काल, ठीक है, पूरा पाषाण काल पढ़ा। ये लोग कहाँ रहते थे, जंगलों में निवास करते थे। फिर धीरे धीरे मध्य पाषाण काल हुआ, फिर ये जंगलों से जो है पेड़ पौधे से उठकर ये लोग गुफाओं में आए। फिर धीरे धीरे नव पाषाण काल में ये लोग पर्वतों पर रहने लगे। फिर इन लोगों ने अपना विकास कार्य शुरू किया, धीरे धीरे किया, ठीक है। फिर आप देखते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में, सिंधु घाटी सभ्यता में आप देखते हैं कि कैसे जो है सिंधु घाटी सभ्यता का जो नगरीय सभ्यता है, ठीक है, यानी नगर नियोजन मैंने आपको पढ़ाया, वो जो है कैसे वो जो है सिंधु घाटी सभ्यता इतनी जो है पिछड़ेपन से आते आते जो है ताम्र पाषाण काल भी हम लोग आए हैं, तो वहाँ तक आते आते जो है आखिर सिंधु सब सिंधु घाटी सभ्यता जो है प्रथम नगरीय सभ्यता उसे कहा जाता है, आपको पता है, मैंने आपको बताया है, यह बैकग्राउंड रहा, ठीक है। तो सिंधु घाटी सभ्यता जो है हम लोग की जो इंडस वैली जो civilization है, जिसे हम लोग हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं, आखिर इसमें क्या जो है कार्य रहा, क्या इसमें बात बातें रहीं जिसे हम लोग इसे प्रथम नगरीय सभ्यता कहते हैं। तो प्रथम नगरीय सभ्यता कहने का जो है तात्पर्य सीधा से यह है कि प्रथम नगरीय सभ्यता हम उसे क्यों इसलिए कहते हैं क्योंकि जो उसका प्राथमिक क्षेत्र था, द्वितीय क्षेत्र था, जो है काफ़ी उन्नत था, ठीक है। यानी जो है व्यापार होने लगा, जैसे कि जो आज की अपेक्षा आप देखेंगे ना, जैसे कि आज हम लोग हमारे देश में क्या है, व्यापार भी होती है, अल्प मतलब अधिशेष भी है, अंतर्राज्यीय व्यापार भी है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी है, एक तरह से सब लोग एक सिस्टमेटिक ढंग से चल रहे हैं। तो ये ढंग जो है ना उस समय भी जो है जब पहली बार होगा तो आप उसे कुछ नाम देंगे कि नहीं देंगे, इसलिए उसको क्या नाम दिया गया है, प्रथम नगरीय क्रांति या प्रथम नगरीकरण सभ्यता भी कह सकते हैं। तो प्रथम नगरीकरण सभ्यता में हम लोगों ने क्या देखा कि कैसे जो है सिस्टमेटिक ढंग से दुर्ग क्षेत्र बनाया गया है, टीला क्षेत्र बनाया गया है, यानी क्या किया गया है ना, वहाँ का जो नगर नियोजन है और जो नगरीय सभ्यता है उसको बहुत उन्नत बनाया गया है, ठीक है। यह पहली बार हुआ, इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रथम नगरीकरण सभ्यता कहते हैं। ठीक इसी प्रकार जब हम लोग 600 बीसी में आते हैं, ठीक है, ठीक है, जब 600 बीसी में आते हैं, जब हम लोग तो इस समय आते हैं ना जब उत्तर वैदिक काल हम लोग का समाप्त होता है, तो उत्तर वैदिक काल में ही से कुछ लोग रहे हैं, ऐसा नहीं कुछ अलग से कोई आया है। तो स्थिति मतलब यहाँ से ऐसी हो गई ना कि यहाँ पर क्या होगा कि अचानक आपको व्यापार देखने को मिलेगा, व्यापार बाद बाद में मिलेगा। जैसे कि आपको कृषि में ना क्या है कि कृषि उत्पादकता में आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मैंने आपको बताया कि जब कृषि अधिशेष होगा ना तो व्यापार भी बढ़ेगा। व्यापार सिर्फ अंतर्राज्यीय व्यापार नहीं, क्योंकि अंतर्राज्यीय क्या होता है, अपने ही घर की पूर्ति होती है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में को बाहरी देश को आप बेचेंगे किसी चीज़ को तो आपको ज़्यादा फायदा होगा। तो यहाँ पर क्या मिलता है ना, जैसे जैसे मैंने सिंधु घाटी सभ्यता में पढ़ाया है, ठीक वही सिचुएशन कहाँ निर्मित होता है, इस समय होता है छः सौ बीसी में। इसलिए इस समय जो है द्वितीय नगरीकरण सभ्यता भी इसको कहते हैं। और इस समय जो है कई राज्य जो है मतलब बढ़ते गए, बनते गए, राज्य नहीं, जैसे कि जैसे जैसे महाजनपद है, महाजनपद। अब महाजनपद का विकास कैसे हुआ मैं आपको बता दूं कि मैंने आपको पढ़ाया था, जन पढ़ाया, ठीक है, फिर से जन जो है जनपद पढ़ाया, ठीक है। तो जो जन है ना, जन, मैंने आगे से आगे फिर से मैं बताऊंगा। <clears throat> जन क्या हुआ, जनपद में बदल गया। अब जनपद क्या होंगे, जनपद और जनपद आक्रमण क्या करेंगे, क्या करेंगे, आक्रमण होगा दोनों में, तो ये इस पर आक्रमण करेगा। और मैं आपको बताया था कि जो है कैसे ऋग्वैदिक काल में फिर जो है जब मैं हम लोग वैदिक सभ्यता पढ़ रहे थे तो कैसे जो है भूमि के लिए लड़ाइयाँ होती हैं। तो ये क्या किया कि जन जो है जन से लड़कर जनपद बना लिया, दो लोग मिलेंगे जन जन तो महाजनपद होंगे, सॉरी जन जन मिलेंगे तो जनपद में। अब क्या हुआ ना कि जो जनपद है, ठीक है, जनपद यानी बड़ा क्षेत्र, एक तरह से अपने दिमाग में रख लीजिए। तो जब जनपद और एक जनपद जब दूसरे जनपद को जीतेगा, तीसरे को जीतेगा, चौथे को जीतेगा, सभी को जीत कर जो मिलाएगा तो क्या कहेगा उसको, महाजनपद ही तो कहेगा। तो इस तरह जो है महाजनपद का निर्माण हुआ। फिर यही महाजनपद महाजनपद जो है बाद में हम लोगों को जो है साम्राज्य दिखाई देता है, यानी एक बहुत बड़ा साम्राज्य जिसे हम भारतीय उपमहाद्वीप का जो साम्राज्य कहते हैं, जो हम लोग को अशोक के समय देखने को मिलता है, जो हम लोग को अकबर के समय देखने को मिलता है, जो हम लोगों को आज देखने को मिल रहा है, ये सब क्या एक साम्राज्य है, ठीक है, एक तरह से कहा जाए राजतंत्र भाषा में, ठीक है ना। इस तरह विकास हुआ इस समय। तो अब हम लोग इसके जो है परिचय, यही भूमिका है, यही परिचय, इसमें से आप कुछ बातें छाँट लीजिएगा एग्जाम, क्योंकि सबका जो परिचय और भूमिका होता है ना सब अलग अलग होता है, एक ही आप भूमिका परिचय नहीं लिख सकते क्योंकि हर लोग की सोच अलग है, समझने की जो है क्षमताएं अलग है। तो आप इन चीज़ों को ध्यान रखकर आप इसे देखिए। और आगे हम लोग क्या देखेंगे, स्रोत को। आखिर महाजनपद काल का जो है जो है महाजनपद का जो है स्रोत हमें कहाँ से प्राप्त होता है। तो मैंने स्रोत के बारे में भी आपको मैंने बताया है कि देखिए जब सबसे पहले कल्पना करिए कि तीन हज़ार साल पहले, चार हज़ार साल पहले कापी किताब तो था नहीं, लिखावट के लिए भी कोई आधार नहीं था, आखिर लेकर कोई किस में रखेंगे। तो उस समय क्या था ना, हम लोग को पुरातात्विक स्रोत ज़्यादा मिलता है। पुरातात्विक स्रोत मतलब ईंट हो गई, भवन हो गया, वहाँ का जो घर बनाए होंगे लोग, फिर वो जिस चीज़ का इस्तेमाल कर रहे होंगे, मान लीजिए कोई पत्थर की कुछ वस्तुएं इस्तेमाल कर रहे हैं, वो तो नष्ट नहीं होगी ना, उसको तो समय लगेगा।
तो वो चीज़ें हम लोग को वहाँ से मिली। लेकिन हम लोग जब छः सौ बीसी में आए ना, जैसे आपको मैंने उत्तर वैदिक काल में, ऋग्वैदिक काल में भी मैंने बताया कि यहीं से जो है हम लोग को वेद मिला, वेद मिलना प्रारंभ हो गए। लेकिन यहाँ पर क्या है ना, अब हम लोग यहाँ से साहित्यिक स्रोत ही मिलेंगे। आगे हम लोग जितना आगे जाएंगे साहित्यिक स्रोत मिले, साहित्यिक स्रोत ही इंपॉर्टेंट्स होंगे, ठीक है। पुरातात्विक स्रोत कम मिलेंगे, क्योंकि अब जब लिखावट हो गई तो कोई पुरातात्विक स्रोत से बेहतर क्या है, साहित्यिक है, लिखा हुआ कहीं मिल जाए, ठीक है ना। तो हम लोग यहाँ से स्रोत देखेंगे कि स्रोत में अब इस समय क्या हुआ ना कि बौद्ध धर्म का अभी क्या हो रहा था, विकास हुआ था इस समय। तो बौद्ध ग्रंथ में भी क्या है कि हम लोगों को एक बौद्ध ग्रंथ है जिसका नाम है महावस्तु, ठीक है, थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। महावस्तु में सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, ठीक है ना। फिर हम लोग जैन धर्म के, जैन ग्रंथ का जो है एक भगवती सूत्र है, एक जैन ग्रंथ है। भगवती सूत्र में हम लोगों को सोलह जनपदों की भी जो है जानकारी प्राप्त होती है, यानी दोनों जगह से प्राप्त होती है। पाणिनि है, आपको पाणिनि के बारे में पता होगा। पाणिनि जो है, पाणिनि की जो लिखी हुई जो अष्टाध्यायी है, इसमें बाईस महाजनपदों का उल्लेख मिला है। संगम साहित्य है जो हमें दक्षिण में मिलता है, उसके जो है शिल्पाधिकारम में भी जो है महाजनपदों का उल्लेख किया गया है, ठीक है। फिर इस समय क्या होगा कि इस समय विदेशी यात्री आए भारत में, तो विदेशी, मैंने आपको बताया था कि पहले ही क्लास में मैंने बताया कि जो है जो विदेशी यात्री आएंगे, जो अपनी कुछ कहानियाँ भारत से लेकर जाएंगे और वो जो है वहाँ पर लिखेंगे ना, जो अपनी का जो यात्रा वृत्तांत लिखेंगे, तो उसमें क्या है कि वहाँ से भी हम लोग को जान पा, जा, जो है महाजनपदों की जानकारी प्राप्त होती है। तो कौन कौन से विदेशी यात्री इस समय आए थे महाजनपद काल के समय, यानी छः सौ बीसी में, जिसे हम लोग गंगा घाटी सभ्यता भी कहते हैं, ठीक है ना। तो प्लूटार्क आया, जस्टिन आया, मेगस्थनीज भी आया, ठीक है। इस बारे में हम लोग आगे भी आगे पढ़ेंगे, जहाँ जहाँ मिलेगा, छोड़ना कुछ नहीं। अब हम लोग क्या देखेंगे ना, महाजनपद काल का उदय, ठीक है, ठीक है, महाजनपद काल का उदय। तो महाजनपद काल का उदय देखिए कहाँ हुआ है, ऋग्वैदिक काल के, जो मैंने आपको बताया कि हम इसको ऋग्वैदिक काल में उसे जन कहा गया है, ठीक है। फिर जन के बाद इसको जो है जन और जन मिलकर कहाँ बने हैं, जनपद बने हैं, फिर जनपद बना है, फिर जनपद प्लस जनपद मिलकर क्या बनाए, महाजनपद बनाए, सॉरी हाँ महाजनपद बनाए। फिर महाजनपद यही आगे चलकर क्या बनेगा, जो है साम्राज्य बनेगा, ठीक है ना। फिर जो है सोलह, इसमें हम लोग क्या है कि सोलह महाजनपद और दस गणराज्य की जानकारी मिलती है। मतलब हम लोग को जो है सोलह महाजनपद और दस गणराज्य भी मिलते हैं। गणराज्य मतलब, गणराज्य मतलब जैसे कि आज गणतंत्र हम लोग का देश है ना, आप इसकी तरह कल्पना कर सकते हैं, लेकिन आज की तरह गणतंत्र, गणतंत्र गणराज्य में जो है, जो हम लोग आज जो हम लोग गणतंत्र राज्य है ना, जैसे भारत एक राज्य है, ठीक है, तो उस समय ऐसी स्थिति नहीं थी, लेकिन आप इसके समकक्ष कुछ थोड़ी बहुत मतलब मान सकते हैं। तो इस गणराज्यों में क्या था कि इस गणराज्य में क्या था ना कि आज की तरह ये कंपेयरिंग नहीं था, ठीक है। इसमें क्या था कि जो एक एक ही फैमिली चलाती थी इसको, एक कुल चलाए, ठीक है, या कोई एक व्यक्ति चलाए, ठीक है, या एक ही जो है कोई जो कुल होता था ना, मैंने आपको बताया कुल, जैसे कि तो एक कुल के जो जो उसकी संतान हो, जो उसमें जो है, तो सारे जो लोग जो है उसमें जो मिलकर निर्णय लेते थे, ठीक है, तो उसे जो है हम लोग को गणराज्य जो है इसे गणराज्य कहा गया है। गणराज्य के बारे में हम लोग को आगे भी पढ़ना है, तो आप बिल्कुल धैर्य बनाकर रखिए, पेशेंस रहेगा, बहुत आगे जाओगे, ठीक है। तो आ, हम लोग यहाँ से जो है, किसी ने कमेंट किया था कि सर अब थोड़ी छोटी क्लासेस, तो इसलिए जो है आ, कुछ टॉपिक्स को ही हम लोग जैसे कि जो टॉपिक्स है ना उसको बांट कर रख लिया, नहीं तो मैं पढ़ाने को तो दो ढाई घंटे में पढ़ा सकता हूँ, ठीक है, जिसमें सारा चीज़ें कवर होगा, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है। आप छोटा छोटा पढ़ेंगे तो आपके माइंड में थोड़ा सा रिफ्रेशमेंट रहेगा, तो आप इस तरह पढ़िए, दस बारह मिनट में आपको जो है दो टॉपिक क्लियर हो जाएगा। इसको पढ़ लीजिए एक बार, फिर आप रिवीजन कर लीजिए, उसके बाद फिर नेक्स्ट ट्राई करिए उसी में, ठीक है। मैंने सीरीज बनाकर डाला है, प्लेलिस्ट बनाकर यूट्यूब पर आपको यहीं पर इसी में जो है आपको मिल जाएगा, तो बिल्कुल आपको ढूंढने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आज क्लास में बस इतना ही दोस्तों। आगे हम लोग क्या पढ़ेंगे ना, द्वितीय नगरिक नगरीकरण सभ्यता, जो मैंने आपको बताया बैकग्राउंड में, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय, थैंक यू।